दोस्तों Aparajita का पौधा आप देख रहे हैं, आप अपने गार्डन में अगर इसको नहीं आप लगाएं तो ज़रूर इसे आप लगाएं। दोस्तों होता क्या है कि बहुत ये शुभ माना जाता है अपराजिता का पौधा। और दोस्तों हम आपको बता दें कि आप ये देख रहे हैं इस इसमें बहुत ढेर सारे आपको फ्लावर ये देखने को मिल रहे हैं। और इस पे बहुत लोगों का कमेंट था कि हमारे अपराजिता के पौधे पे फूल नहीं आते। दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, अब मैं आप इसमें कुछ ऐसा ट्रिक बताएंगे जो इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो बहुत ढेर सारे आपके पौधे पे फूल आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें, अगर अपराजिता का पौधा आप आपके सामने ये देख रहे हैं, इसको दोस्तों सपोर्ट देने की बहुत ज़रूरत पड़ती है। ये तो आप नर्सरी से जाएंगे लेके आएंगे तो बहुत ही सस्ता आपको मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सस्ता मिलेगा उसके साथ साथ में दोस्तों इसे सपोर्ट आपको देना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहले हम बताते हैं कि इसे कैसे ग्रो करते हैं। तो ग्रो करने की अगर हम बात करें तो इसे दोस्तों इसे कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं और कटिंग के साथ साथ आप इसे की बीज से भी इसको ग्रो कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, दोनों में से किसी में भी आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब इसको आप ग्रो कर लेते हैं तो जब एक कटिंग आप लेते हैं तो थोड़ी सी मेच्योर कटिंग लेके आप इसे ग्रो करना है, क्योंकि कटिंग आप मेच्योर लेते हैं, लेने के बाद उसको रेत में लगा देंगे, मिट्टी में लगा देंगे तो पंद्रह से बीस दिन में, एक महीने के अंदर में उसमें से कल्ले निकल जाएंगे। उसको फिर आप ट्रांसप्लांट कर देंगे, चार से पाँच महीना बाद उसमें से फ्लावर आना शुरू हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपको ये दोनों नहीं करना है तो आप पच्चीस से तीस रुपया, चालीस रुपया या बीस रुपया का पड़ता है नर्सरी से ये पौधा आप ला के इसे लगाइए। और लगाने के बाद दोस्तों होता क्या है कि इसका पोटिंग मिक्स पोटिंग मिक्स अगर स्ट्रांग आप बनाते हैं तो हम आपको बताएं कि बहुत अच्छे तरीके से इसमें आपको फ्लावर आएगा। और दोस्तों फ्लावर भी आने का एक वजह ये है कि इसको अगर इसकी अगर देखभाल अच्छे तरीके से आप करते हैं तो देखभाल करने के बाद भी इसमें बहुत अच्छे तरीके से फ्लावर आता है। आप देख सकते हैं ये जो फ्लावर है ये कितना खूबसूरत लगता है देखने में। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको बता दें कि ये तीन कलर में आते हैं। एक तो मान लीजिए ये आपको नीला दिख रहा है, इसे बैंगनी कह सकते हैं आप, दूसरा इसमें सफ़ेद भी आता है और तीसरा इसमें गुलाबी भी आता है। ये तीन कलर के ये आते हैं। तीनों में से अधिकतर आपको जो नीले कलर का है, नीले कलर का आपको देखने को मिलेगा। और नर्सरी पे तो दोस्तों तीनों कलर का आप मिल जाएगा, जो आपकी इच्छा कोई भी आप ला के लगा सकते हैं। इसकी अगर हम मिट्टी की बात करें तो दोस्तों इसकी मिट्टी आपको वेल ड्रेन आपको बहुत ज़रूरी है मिट्टी बनाना। अभी देख सकते हैं दोस्तों होता क्या है कि वेल ड्रेन मिट्टी आप नहीं बनाएंगे तो इसमें मॉइस्चर होल्ड नहीं रहेगा, और मॉइस्चर होल्ड नहीं रहेगा तो उस दिक्कत आपको ये आएगी कि इसे नम बहुत पसंद है। दोस्तों बिल्कुल ऐसा भी नम ना हो कि ताकि इसकी रूट डिस्टर्ब हो जाए, लेकिन ये ध्यान दें कि वेल ड्रेन मिट्टी रहेगी, पानी कितना उसमें पड़ेगा ये निकल जाएगा और मिट्टी मिट्टी अपना मॉइस्चर बना के रखा रहेगा। जैसे दोस्तों हम आपको बताते हैं कि इसमें आप ले लीजिए चालीस परसेंट ले लीजिए गार्डन सॉयल। उसके बाद इसमें आप रेत ले लीजिए, जो कंस्ट्रक्शन वाला जो होता है रेत, उसको ले लीजिए बीस परसेंट। उसके बाद जो सड़ी हुई गोबर खाद इसमें आप ले सकते हैं बीस परसेंट, बर्मी कंपोस्ट आप ले लीजिए बीस परसेंट। उसके बाद इसमें नीम खली, सरसों की खली या जाइम अलग से आप इसमें मिक्स कर दीजिए। और रॉक फास्फेट भी आपके पास होगा तो रॉक फास्फेट भी मिक्स कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप इसमें लगा दीजिए और लगाने के बाद दोस्तों होता क्या है, तुरंत आपको सपोर्ट देने की बहुत ज़रूरत है। आप देख सकते हैं ये आपके सामने ये जो पौधा है, मैंने इसको अभी लगाए हुए तीन से चार महीना हुआ है और तीन से चार महीना में देखिए ये बहुत अच्छे तरीके से ये ग्रो कर रहा है। और दोस्तों अभी भी इसको सपोर्ट अच्छे तरीके से अगर हम इसको सपोर्ट नहीं देंगे तो दोस्तों इसमें दिक्कत एक आएगी कि ये पौधा ये वूसी नहीं होगा। दोस्तों दो दो तरीका अगर आप अपनाते हैं, अगर सपोर्ट और उसके बाद इस स्प्रूनिंग, दो तरीका अगर इस पौधे में अपनाते हैं तो पौधा आपका बहुत बुशी हो जाता है। मैं आपको बताऊं कि अगर इसका पौधा बहुत लंबा होता है, कम से कम आठ से दस फुट ये लंबा हो जाता है इसका पौधा। और ये घना की बात करें तो कम से कम तीन से चार फुट एक चौड़ा में ये घना हो जाता है इसका पौधा, अगर आप सपोर्ट देते हैं अच्छे तरीके से तो। तो देखिए मैं सिंगल ये डंडे के माध्यम से सपोर्ट दिया है, लेकिन इसके कुछ अलग हम आपको हम दिखाते हैं कैसे इसको सपोर्ट करते हैं। उसके बाद दोस्तों इसके फर्टिलाइज़र के बारे में भी हम बात करेंगे कौन कौन सा इसके फर्टिलाइज़र देते हैं। तो दोस्तों सपोर्ट की अगर हम बात करें तो इस तरीके का आपको ले लेना है, जैसे आप देख रहे हैं इस तरीके का आप अपने पास रख लीजिएगा, स्टिक मिल जाएगा तो। और स्टिक लेने के बाद दोस्तों करना क्या है कि चारों तरीके से इस तरीके से और पॉट के अगल बगल आप इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम आपको बता दें कि थोड़ी सी हम पॉट का सिलेक्शन के लिए हम भूल गए हैं। पॉट में इसके लिए आप अगर आठ से आठ इंच में बहुत लोग लगाते हैं, लेकिन दोस्तों मेरा सलाह है कि आप आठ इंच में इसके पॉट में न लीजिए, आप कम से कम इसे लगाइए दस इंच या बारह इंच डायरेक्ट लगाइए तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। दोस्तों ये देखिए इस तरीके से आप स्टिक ले लीजिए और स्टिक लेने के बाद इस तरीके से आप चारों तरफ से आप इसे लगा दीजिए और लगाने के बाद डंडे के माध्यम से दोस्तों इस तरीके से आप इसको आप इस तरीके से बांध सकते हैं। दोस्तों हम बांध के आपको दिखा रहे हैं, इसको मैंने देखिए पूरा कंप्लीट कर दिया। और दोस्तों इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको बेनिफिट ये होगा कि ये जो ये जो टॉप वाली जो ये शाखाएँ हैं, इसको अगर चार डंडी मैंने लगा रखा है तो चारों तरफ हल्का हल्का इस तरीके से आप इसे डंडी में लपेट दीजिए और जो जो बहुत बड़ा हो गया है इसको ऊपर यहाँ पे आप धागे के माध्यम से यहाँ पे बांध दीजिए। दोस्तों इससे बेनिफिट इसमें एक ये होगा कि पूरा ये एकदम पूरा फैल जाएगा इस पर और फैलने के साथ पूरा ये एकदम बूशी बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम बताते हैं आपको करना क्या है। ये तो आपने सपोर्ट दे दिया, आप सपोर्ट देख सकते हैं कितना ये अच्छा लग रहा है ये। और इस तरीके के दोस्तों अगर बनाएंगे और बनाने के बाद ये पूरा ये इसका ओवरव्यू देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा देखने में आपका अपराजिता का पौधा। उसके बाद इसमें एक काम आपको ये करना है कि इसमें जब आपने सपोर्ट दे दिया तो सपोर्ट देने के बाद इसमें आपको फर्टिलाइज़र देना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इस तरीके से हम जो आप सिंगल आप देख रहे हैं इसमें भी मुझे सपोर्ट देना है, क्योंकि इसमें भी अगर आर स्टिक के माध्यम से इसमें सपोर्ट दे देंगे तो यह भी पौधा बहुत अच्छे तरीके से ये बूसी बन जाएगा। आप देख सकते हैं कि बहुत ही ये बड़ा हो गया ये पौधा। अब इसमें एक काम करना ये है कि देखिए आप देख सकते हैं इसमें भी फ्लावर बहुत ज़्यादा मात्रा में आया है और फ्लावर के साथ साथ देखिए इसमें भी बर्ड्स आना बहुत खूब ढेर सारा बर्ड्स इस, बर्ड्स इसमें आना शुरू हो गया। अब दोस्तों इसको करना क्या है कि इस और अत्यधिक इसमें फ्लावर लेना है तो आपको एक काम करना है, इसमें आपको देना है, आप देख सकते हैं ले लीजिए एक लीटर पानी और एक लीटर पानी में आप इसमें डालिए Seaweed liquid fertilizer. आपके पास अगर Seaweed liquid fertilizer है तो उसको यूज करिए। कितना यूज करना है, एक लीटर पानी में आप दो से तीन एम एल ले लीजिए। दोस्तों ये इतना बढ़िया काम करता है Seaweed fertilizer इस इस कंडीशन में, फ्लावर कंडीशन में, कि आप इसे पंद्रह पंद्रह दिन पर दो से तीन बार लगातार यूज कर दीजिए, फिर इसका रिस्पांस देखिए, आपको इसका रिस्पांस बहुत ही बेहतरीन आपको मिलेगा। अब इसको हम घोल देते हैं, घोलने के बाद इसमें हम इसको डाल देते हैं। दोस्तों इसके बाद अगर Seaweed fertilizer आपने दे दिया तो उसके बाद नेक्स्ट पंद्रह दिन बाद ये भी आप दे सकते हैं। सरसों की खली देखिए यहाँ पे है, सरसों खली आपको एक से दो चम्मच देना है। ये जो Seaweed fertilizer ये लिक्विड ये ड्राई फॉर्म में है और ये जाइम है, ये वर्मी कंपोस्ट है। इन चारों को मिला के भी आप इसमें दे सकते हैं पंद्रह दिन बाद। उसके बाद देखिएगा आपका पौधा खुद बोलना शुरू हो जाएगा कि कितना ज़बरदस्त इसमें फर्टिलाइज़र पड़ा है और ये इसमें फूल ही फूल इसमें आना शुरू हो जाएगा। मैं उसके बाद बताता हूँ दोस्तों, ये तो फर्टिलाइज़र आपने दे दिया, फर्टिलाइज़र देने के बाद ये पंद्रह दिन बाद देना, अभी आपको नहीं देना है, ध्यान रहे। उसके बाद नेक्स्ट पंद्रह दिन बाद आप एन पी के भी इसमें दे सकते हैं। जैविक एन पी के उन्नीस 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 का अगर यूज करते हैं तो आपको रिस्पांस भी अच्छा, बहुत ही अच्छा मिलता है। मैं बता दूं आपको, जैसे आप ये देख रहे हैं, आप गौर करिए, जैसे आप ये देखिए जो ऊपरी शाखाएँ जितनी हैं, आप देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये जो टॉप की जो ऊपरी जितनी शाखाएँ हैं, आपको करना क्या है कि इस तरीके से आप इस तरीके से पूरा कट कर लीजिए। कट करने में बिल्कुल आप हिचकिए मत। इस तरीके देखिए मैंने कट कर दिया और कट करने के बाद इसको छोड़ दिया। अब दोस्तों इसको सहारा दे दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों होगा क्या कि ये जो जो इसका ये आप देख रहे हैं, जो ये स्टिक नुमा ये बना हुआ है, इसमें से इतनी कल्ले निकलेंगे कि पौधा आपका बिल्कुल अच्छे तरीके से ये बुशी बन जाएगा। और जब पौधा आपका बुशी बन जाएगा तो उसमें आपको देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा और जितना बुशी होगा उतना फूल इसमें आएंगे। और दोस्तों ये ध्यान रहे कि नेक्स्ट पंद्रह पंद्रह दिन पर लगातार इसमें फर्टिलाइज़र का यूज कर देंगे तो इस समय दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको फ्लावर देखने को मिलेंगे और आपके गार्डनिंग को ये चार चाँद भी लगा देगा। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।